हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि UPSC Prelims में साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस की संख्या बढ़ रही है, ये एक बात है। दूसरी बात, जो नेचर ऑफ क्वेश्चन है, डिफिकल्टी है, उसका लेवल हर साल चेंज हो रहा है। अगर आप 2021, 22 या 23 के प्रश्नों को देखते हैं तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस न केवल अप्लाइड नेचर के हैं, बल्कि उनमें 50% या उससे अधिक क्वेश्चन, नियरली 7 से 8 क्वेश्चन टेक ही होते हैं। मतलब उनमें आप, आपकी अंडरस्टैंडिंग टेक लेवल की होनी चाहिए। और यूपीएससी ने यहाँ पे एनसीईआरटी खासतौर से इलेवन ट्वेल्थ के Fundamentals ऑफ साइंसेस से कुछ स्टेटमेंट उठाने शुरू करें, जिसकी वजह से उसके जो 50% क्वेश्चन होते हैं वो तो आपकी पहुंच में होते हैं और बाकी के 50% क्वेश्चन आप नहीं कर पाते हैं। और ऐसे क्वेश्चंस पर, क्योंकि इनकी क्वेश्चन की संख्या 15 के ऊपर हो रही है अब, तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए इनके ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव और एक ऑर्गेनाइज अटैक है हमारी ओर से, जिसका नाम है ब्लिट्ज। तो ब्लिट्ज के माध्यम से ये जो अटैक आप देख रहे हैं, अगर आप इसका पार्ट बनते हैं तो आप इसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी के उन पहलुओं को टच कर पाएंगे जो कि अभी तक आपसे छूटे हुए हैं। क्यों साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन ज़्यादातर बच्चे ठीक नहीं कर पाते हैं? के पीछे उसमें प्रिपरेशन में कुछ कमियां, उनके अप्रोच में कुछ दिक्कत है, कुछ चीज़ें हैं जो वो पकड़ नहीं पा रहे हैं। और जो नॉर्मल करंट अफेयर्स मार्केट में आते हैं, इनमें से 2 से 3 क्वेश्चन से ज़्यादा आपको हेल्प नहीं मिलती है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सिलेबस इतना छोटा है कि उसे एक हफ्ते में तैयार किया जा सकता है अगर आप ऑर्गेनाइज तरीके से पढ़ते हैं तो। क्योंकि जब मैंने बोला एक हफ्ते में, मतलब ये कि अगर आप 70 से 80 घंटे पढ़ते हैं तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के 15 में से 12, 13, 14, और अगर आपने ठीक से रिवाइज कर लिया, कुछ एमसीक्यूज भी सॉल्व कर लिए उन टॉपिक्स में, तो 15 में से 15 क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं। एक एक बात को प्रूव करेंगे और आप सभी लोग इस, आप सभी लोगों का इस ब्लिट्ज की यात्रा में स्वागत है। चलिए हम लोग सबसे पहले ये समझेंगे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस की संख्या किस तरह साल दर साल चेंज हो रही है। तो ये हमारा एक ट्रेंड एनालिसिस का टेबल है। आप में से कई लोगों ने इसे पहले भी देखा होगा, आपको आइडिया होगा कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस कितने आते हैं। अगर आप कुछ पीछे जाते हैं और देखते हैं ईयर 2014 से, तो ईयर 2014 के बाद से ही नंबर ऑफ क्वेश्चन जो साइंस के हैं वो 12 13 से ऊपर बढ़ते चले गए हैं और कुछ सालों में 16 क्वेश्चन, 14 क्वेश्चन ये मार्क्स हैं। तो हम हाफ करके देखते हैं तो क्वेश्चन हो जाते हैं। 2023 में 28 नंबर के क्वेश्चन साइंस एंड टेक के आए थे, मतलब 14 क्वेश्चन। इनमें 2 से 3 क्वेश्चन जो ब्लेंडेड क्वेश्चन होते हैं। जैसे 1 से 2 क्वेश्चन इकोनॉमी साइंस टेक का ब्लेंड होता है, 1 से 2 question environment and science and tech का ब्लेंड होता है, और करीब एक क्वेश्चन आप मान के चलिए हर साल ज्योग्राफी और साइंस टेक की ब्लेंडिंग से आता है, जिसे आप ज्योग्राफी से सॉल्व नहीं कर सकते, जिसे आप इकोनॉमी से सॉल्व नहीं कर सकते, लेकिन साइंस टेक से वो क्वेश्चन सॉल्व होता है। ठीक है, इसलिए जो क्वेश्चन एड्रेस करने का आपका अप्रोच है, मेथड है, आइडिया है, वो सब कुछ बदलने की जरूरत है। छोटा सिलेबस है, थोड़ा साथ निभाएंगे तो आप अपनी यात्रा को 1 साल, 2 साल, 3 साल बचा सकते हैं। हर बार 4 4 5 5 नंबर से प्रीलिम्स मिस करने का क्या औचित्य है? थोड़ी सी तैयारी साइंस टेक के लिए कर लो। जितना टाइम आप दूसरे सब्जेक्ट में, आर्ट के सब्जेक्ट में देते हो, उसका 10% टाइम इधर नहीं दे सकते क्या? उधर आप 4-4 महीने तैयारी करते हो, एक क्वेश्चन बढ़ाना मुश्किल होता है। साइंस एंड टेक में आप थोड़ा सा एफर्ट करोगे, आपके सीधे 5 से 10 क्वेश्चन बढ़ सकते हैं। मैं कह रहा हूँ बढ़ सकते हैं। अगर आप पहले 4-5 क्वेश्चन ठीक करते थे, अब आप 12, 14, 15 क्वेश्चन तक ठीक कर सकते हैं बहुत आसानी से। ठीक है, तो साइंस एंड टेक के क्वेश्चन ठीक करने के लिए ब्लिट्ज आपके लिए एक प्रॉपर प्रोग्राम है। चलिए देखते हैं। तो साइंस एंड टेक का जो सिलेबस यूपीएससी में आप सबको पता है कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा, आप लोग इसे देख सकते हैं। Science and technology development, their application, effect in everyday life, और यही वो एरिया है जहां साइंस एंड टेक के सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। Achievement of Indians in science and tech कहा जाए तो इसमें ना के बराबर क्वेश्चन आते हैं। पिछले 5 सालों में एक क्वेश्चन आया अगर इंडियंस के अचीवमेंट की बात करी जाए। ठीक है।
Awareness in the field of IT, space, computer, robotics and nanotechnology, biotechnology, issue related to intellectual property rights. ये वो एरिया है जहाँ पे साइंस एंड टेक के ज़्यादातर यूनिट्स लिखे हुए हैं। बायोटेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक में तीन से चार क्वेश्चन यहाँ से आता है, स्पेस टेक दो से तीन क्वेश्चन आता है, आईटी एंड Digital से तीन से चार क्वेश्चन आता है, एग्रीकल्चरल साइंसेस से तीन, तीन से चार क्वेश्चन आते हैं। सारी चीज़ें सिलेबस में पहले से मेंशन है। हम इसको डिक्लटर करेंगे, हम इसको ओपन करेंगे, इसको डिकोडिफाई करेंगे सो that कि आप इसको समझ सकें कि क्वेश्चन क्यों नहीं साइंस टेक आप कर पा रहे हैं। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। तो हमने साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस का एनालिसिस करते हुए कितना लास्ट टेन ईयर का, लास्ट टेन ईयर के साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस को एनालाइज करते हुए साइंस एंड टेक को सेवन यूनिट्स में क्लासीफाई किया है। ठीक है, सेवन यूनिट्स में। तो ये सेवन यूनिट्स कौन से हैं? सबसे पहले हम देखते हैं IT and digital, then space tech, biotechnology, defence technology, alternative energies, food and agricultural agricultural sciences and emerging science and technology. इसमें कुछ माइक्रो टॉपिक्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, बड़ा करते हैं, आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। पूरे सात के सात यूनिट। ठीक है, पहला यूनिट है हमारा आईटी एंड Digital. तो ब्लिट्ज के अंतर्गत हम लोग ये टॉपिक आईटी एंड Digital में कवर करेंगे। एक बात और, क्योंकि ये एजुकेशन का अपने आप में टू वे और मोस्ट एडवांस मेथड है, पहले की तरह नहीं कि आप वन वे डिक्टेशन चलता रहता है। अगर स्टूडेंट हमें कोई टॉपिक ऐड करने के लिए एडवाइस करते हैं तो वो टॉपिक निश्चित तौर पर हमारे हमारे इस प्रोग्राम में ऐड किया जाए। एक बात, हाँ, उसके पीछे प्रॉपर रैशनल होना चाहिए, ब्लाइंडली हम कोई भी चीज़ टच नहीं करते। रिसर्च के आधार पर हम ये बात स्टैब्लिश कर चुके हैं कि साइंस एंड टेक में कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। ये पिछले एक साल से होता आया है। इसमें एक और सेशन आने वाला है जो रिसर्च बेस्ड है, दो से तीन दिनों में वो भी सेशन आएगा। इसमें आप 2023 में आए हुए क्वेश्चनों का कारण जान सकते हैं कि वो क्वेश्चन कहाँ से आए, क्यों आए, किस तरह उनको सॉल्व किया जा सकता है। 2023 के साइंस एंड टेक के क्वेश्चन दो से तीन दिन में वो सेशन आ जाएगा, आप जरूर से देखना, आपको हेल्प मिलेगी अपना पर्सपेक्टिव बिल्ड करने में, अपना अप्रोच बिल्ड करने में। ठीक है, तो देखते हैं। हाँ, एक और बात, जितने टॉपिक यहाँ पे लिखे हैं ये तो निश्चित तौर पर कवर किए जाएंगे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि फाइनल है। इसमें कुछ टॉपिक और ऐड हो सकते हैं, क्योंकि अभी हम करंट अफेयर्स दिसंबर 2023 तक के कवर कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन जैसे ही हमारी क्लासेस आगे बढ़ेंगी, जनवरी फरवरी मार्च के करंट अफेयर्स आना शुरू हो, तीस अप्रैल तक का करंट दस मई के पहले पहले कवर कर लिया जाएगा। फिर से सुनिए, तीस अप्रैल तक का करंट अफेयर्स सभी सातों यूनिट्स में दस अप्रैल के पहले पहले कवर कर लिया जाएगा। तो current affairs day by day add होगा तो ये सिलेबस अपने आप थोड़ा सा बढ़ेगा। ठीक है, तो अभी हमारे सिलेबस में क्या क्या चीजें हैं, तो आईटी एंड Digital की अगर हम बात करते हैं तो आईटी एंड Digital में क्या क्या है, computer technology, communication, transportation technology. तो ये Computer Technology में हम इसके बेसिक्स पढ़ेंगे। जब हम बेसिक्स पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा open source, closed source software क्या होते हैं, कैसे काम करता है, इंटरफेरेंस में कैसे किया जा सकता है, ठीक है, वायरसेस, एंटी वायरसेस कैसे बनते हैं। तो आप देखेंगे कि यूपीएससी 2022-23 के क्वेश्चन किस तरह सॉल्व हो पाते हैं। ठीक है, then communication and transportation technology. तो Communication में जो भी डेवलपमेंट हुआ है उसके बेसिक्स पढ़ेंगे, जैसे four G, five G, six G. अब तो हम 6G की बात करने वाले हैं, फाइव जी पे ज़्यादा फोकस नहीं होगा, ज़्यादा फोकस किस पे होगा, 6G पर। ठीक है, फिर वेब के model, web one, web two, web three, web web four, web three से क्वेश्चन आया था दो हज़ार तेईस में, वेब फाइव, तो वो सारी चीज़ें ना।
वेब वन टू फाइव हम लोग इसमें कवर करेंगे। Then blockchain technology, blockchain technology की क्या एप्लीकेशन है, किस किस फील्ड में एप्लीकेशन है, फाइनेंस में क्या एप्लीकेशन है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो है, है ना। इसके अलावा प्राइवेसी, डेटा सिक्योरिटी में क्या इंपॉर्टेंस है ब्लॉकचेन का, हम लोग पढ़ेंगे। Quantum Technology में ये पढ़ेंगे कि Quantum Technology कैसे काम करती है, कन्वेंशनल मैथमेटिक्स से किस तरह अलग है, इसमें कैसे क्वांटम बिहेवियर अलग होता है, कैसे इसमें ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होता Quantum Technology से। जैसे आप नॉर्मल कॉइन को टॉस करते हो, वो हेड या टेल आता है, वो आपकी कन्वेंशनल मैथमेटिक्स है। Quantum Technology में वो हेड एंड टेल एक साथ होता है और कोई एक फिनोमेना, कोई एक फिनोमेना हमेशा एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में स्टैब्लिश करेंगे। Then जैसे कि मैंने बताया कि हम 6G पे ज़्यादा फोकस करेंगे, 6G कैसे 5G से अलग है, इस पर बात करेंगे। UPSC हमेशा एक कदम आगे रहता है, जो चीज़ आप न्यूज़पेपर में रेगुलर पढ़ते हो वो चीज़ें UPSC में पहले ही पूछ चुकी होती है। जैसे आप लोग क्रिस्पर आजकल पढ़ते हो, क्रिस्पर UPSC ने पाँच साल पहले पूछा, आठ साल पहले पूछा, दो बार UPSC ने क्रिस्पर पे क्वेश्चन। तो UPSC हमेशा एक कदम आगे रहता है। 6G की पे बात हो रही है, सेवन जी पे बात शुरू हो चुकी है, तो हम 6G और सेवन जी तक जाएंगे, ठीक है। लेकिन सेवन जी पे अभी कोई डेटा हमारे पास नहीं ऑथेंटिक, इस वजह से सेवन जी पे हम अभी कोई प्रॉमिस नहीं कर रहे हैं, बट अगर अप्रैल के पहले तक सेवन जी पे आता है हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। देन Electro-magnetic Spectrum कैसे काम करता है, आपको आसानी से पता चलेंगे माइक्रोवेव्स क्या होती हैं, इंफ्रारेड वेव्स क्या होते हैं। जब आप उनके बिहेवियर, उनके नेचर को समझ जाएंगे, उनके आकार को समझ जाएंगे, वो वेव्स क्या काम कर सकते हैं समझ जाएंगे, तो आपको बहुत सारे उदाहरण रट्टे नहीं मारने। Electro-magnetic Spectrum से पिछले बारह साल में बारह क्वेश्चन आए, दस साल में ग्यारह क्वेश्चन आए, पिछले दस सालों में ग्यारह क्वेश्चन आए। इतना इंपॉर्टेंट है, कैसे छोड़ सकते हैं आप, है ना। सिर्फ थ्योरेटिकल सब्जेक्ट पढ़ के आप ये सोचते हैं कि UPSC निकाल लेंगे तो ये आपकी भूल है, अपनी गलती ठीक करें। इसके अलावा हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पढ़ेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम किस तरह करता है, सिर्फ एक एग्जांपल हमने लिखा है Chat GPT, बाकी के सारे एग्जांपल जो इंपॉर्टेंट हम उनको पढ़ेंगे। किस तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अपने आप में नए नए साइंस के ट्रेंड डेवलप कर रहा है, इसके इसमें कौन कौन से डेंजर्स हैं, कौन कौन से थ्रेट्स हैं, उन थ्रेट्स के पीछे क्या रैशनल है, ये प्रीलिम के लिए थ्रेट्स कौन कौन से हैं वो मेंस के लिए इंपॉर्टेंट, वो आप आसानी से जानते हो, लेकिन वो थ्रेट्स क्यों बोले जा रहे हैं, वो क्यों हो सकता है, या कौन कौन से थ्रेट्स सिर्फ मैन मेड हैं, या कौन कौन से थ्रेट्स सिर्फ हाइपोथेटिकल, कौन कौन से थ्रेट्स हैं जो एग्जिस्ट नहीं करते, जिनके बारे में सिर्फ बात करी जाती है। इसमें क्या डिबेट है एलन मस्क का और जकरबर्ग का, हम लोग इन सारी चीज़ों को बैकग्राउंड में इन सब्जेक्ट को समझेंगे। Deepfakes आजकल काफ़ी पॉपुलर है, जब जब से रश्मिका मंदाना का डीप फेक बना है, ठीक है। इसके बाद अमिताभ बच्चन, रवीश कुमार, प्रधानमंत्री जी का Deepfakes जब से इधर पॉपुलर हुए हैं, इसमें हम लोग समझेंगे कि डीप फेक किन किन टेक्नोलॉजी के बेसिस पे काम करती है, किस तरह काम करती है, देन अगेन उसके क्या थ्रेट्स हैं, उनको कैसे प्रिवेंट किया जाए, कौन से आईटी की धाराएं हैं जिनके माध्यम से डीप बनाने वाले वीडियोस और किसी की प्राइवेसी को हनन करने वाले को पनिशमेंट मिलता है, समझेंगे एक एक करके, ठीक है। देन Generative आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कैसे ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, के थ्रेट्स को कम करने के लिए Generative आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया। ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का एक थिंक टैंक है, उसने Generative A I पे कई आर्टिकल बैक टू बैक लिखे हैं, हम लोग वहां से बेसिक्स लेकर उसे कवर करेंगे, ठीक है। ओआरएफ आप लोग फॉलो किया करो, अगर आप फॉलो नहीं करते, गूगल में आप सिर्फ ओआरएफ डालोगे, हिंदी में, इंग्लिश में और कई भाषाओं में आता है, तो आप उसे फॉलो करो। सभी लोग करंट अफेयर्स के लिए कुछ नई चीज़ें जरूर फॉलो करें क्योंकि आपकी एग्जामिनेशन के काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और खासतौर से अगर उन पर गवर्नमेंट सपोर्ट है तो वो अपने आप में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाए। देन एलईडीज, ब्लू एलईडीज जिसके लिए नोबेल मिला दो हज़ार उन्नीस में, Micro LEDs, तो Micro LED हम लोग यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में कवर करेंगे। Digital Public Infrastructure क्या है, मेंस का टॉपिक ज़्यादा है, लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ी बात इसके बारे में करेंगे, कैसे Digital Public Infrastructure के माध्यम से किसी कंट्री के डेटा को हैक करके आप उस कंट्री को किसी भी कंडीशन में ला सकते हैं।
ठीक है, तो उनको कैसे प्रोटेक्ट किया जाए, एक सिविल सर्वेंट होने के नाते आपको इन चीज़ों की समझ होना जरूरी है। Then cloud computing, cloud computing में ओपन सोर्स, क्लोज सोर्स, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। क्या इंट्रानेट होते हैं, क्या एक्स्ट्रानेट होते हैं, ठीक है, क्या इंटरनेट होते हैं, तीनों चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल से एप्लीकेशन इसका समझेंगे। अगेन Extended Reality क्या होती है, देखो हम लोग पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मर्ज्ड रियलिटी, अब Extended Reality की बात करने लगे हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें कवर होंगी। End-to-end encryption कैसे होता है, जब आपके व्हाट्सअप से किसी और के व्हाट्सअप में मैसेज जाता है तो बीच में किस तरह का होता है जिसकी वजह से उसे कोई तीसरा व्यक्ति नहीं पढ़ सकता, क्या वो कोडिफाइड होता है, क्या उसका encryption करने की कुछ और तरीके होते हैं, तो वो दो डिवाइसेस के बीच में कैसे होता है ये समझना आपके लिए जरूरी है। उसके लिए आपको encryption समझना पड़ेगा कि encryption होता कैसे है, क्यों encryption को कोई थर्ड पार्टी डिक्लटर नहीं कर सकता, ठीक है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे, क्यूलेट पढ़ेंगे, Wi-Fi 7 पढ़ेंगे। वाईफाई तो हम सभी जानते हैं, Wi-Fi 7 क्या है, है ना। एंड इसमें जैसे कि मैंने बताया कि Digital ट्रांजैक्शन, Digital ट्रांजैक्शन में कई क्वेश्चन बैक टू बैक आ रहे हैं आजकल। नए टेक्नोलॉजी के माध्यम से कैसे ट्रांजैक्शन को ईजी किया जा सकता है। आपने देखा होगा कई सारी गूगल की वेबसाइट्स में पासवर्ड ही नहीं मांगता, पिन कोड भी नहीं मांगता। आपने पेमेंट किया, पेमेंट हो गया, क्योंकि आरबीआई ने उनको करने के लिए परमिशन दी है क्या, क्यों वो हो पा रहे हैं, हम लोग ये सारी चीज़ समझेंगे। उसमें कौन सा पार्ट है जिसको गूगल ने सॉल्व कर लिया, ठीक है, इसलिए ये सारी चीज़ें अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो ये लोग देखेंगे आगे। दूसरा यूनिट होगा हमारा Space Technology का। Space Technology में सबसे पहले हम समझेंगे Space Physics. हर साल Space Physics से एक क्वेश्चन आता है, जैसे पोलराइजेशन क्या है, जैसे यूनिवर्स का स्ट्रक्चर क्या है, उसमें डार्क मैटर का क्या रोल है, डार्क मैटर को कैसे हम लोग समझते हैं कि डार्क मैटर एग्जिस्ट भी करता है, इसमें स्टैंडर्ड मॉडल क्या है, ठीक है, वो चीज़ हम लोग Space Physics के बेसिक में समझेंगे। देन इसके अलावा GSLV-PSLV के बेसिक समझेंगे कि GSLV-PSLV कैसे काम करता है, उससे संबंधित कौन कौन से आजकल रॉकेट टेक्नोलॉजीज हैं, आप समझेंगे। NASA ISRO synthetic aperture radar यानी कि NISAR, NISAR 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। जेम्स वेब आने वाले 10 साल तक कम से कम इंपॉर्टेंट है, जब तक कि जेम्स वेब को रिप्लेस करने के लिए कोई नया मैकेनिज्म नहीं डेवलप किया जाता। हबल टेलीस्कोप के बाद जेम्स वेब ही इंपॉर्टेंट है। जेम्स वेब ज़्यादा एडवांस क्यों है हम लोग समझेंगे, किस कौन कौन से कामों को इसने किया है, जो फिनोमिनन इसने कैप्चर किए हैं उनकी क्या इंपॉर्टेंस है ह्यूमन लाइफ में, वो क्यों समझना जरूरी है आपके लिए, समझेंगे एक एक करके समझेंगे, ठीक है। कुछ इनसे संबंधित हम लोग क्वेश्चन भी लेंगे, क्यू वो भी स्टैंडर्ड लेवल। अगर आपने हमारे क्वेश्चन देखे हैं राज हंड्रेड में तो अब तक आपको ये आइडिया हो गया होगा why we are India best in this regard. Okay, then gravitational waves क्या है, लीगो इंडिया उस फील्ड में क्या काम कर रहा है, उसकी क्यों क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों हम लोग ग्रेविटेशनल वेव में इतने पैसे खर्च कर रहे हैं, दुनिया क्यों इतना खर्च कर रही है, फोकस इतना ज़्यादा क्यों अचानक बढ़ गया ग्रेविटेशनल वेव में, आइंस्टाइन ने इसके पहले क्या कहा था, सब कुछ समझेंगे यहाँ पे। अगेन डार्क मैटर के बारे में हमने बात करी। आदित्य एल वन मेरे हिसाब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हालांकि न्यूज़पेपर वाले बहुत छाप रहे हैं, लेकिन आपको पता है जिस तरह से UPSC टॉपिक को पकड़ती है, मेरे ख्याल से आदित्य एल वन अब इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आदित्य एल वन में कुछ भी आएगा तो वो आएगा आदित्य एल वन के बेसिक्स क्या है, एल वन एल टू का निर्धारण किस तरह होता है, किस पोजीशन में आदित्य एल वन को प्लेस किया जाता है और क्यों, कौन सी चीज़ें हैं जो ग्रेविटेशन को बैलेंस करती हैं जिसकी वजह से आदित्य एल वन को किसी पर्टिकुलर प्लेस में, जैसे एल वन लिखा है तो एल वन ही है वो प्लेस में पोजीशन करना ईजी होता है और उसके अपने आप में क्या एडवांटेज होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ये समझेंगे बस, अपने आप में छोटा टॉपिक रहेगा। अगेन हमारा अपना साइंस एंड टेक को देखने का नजरिया अलग है, न्यूज़ की भेड़ चाल में हम बहुत ज़्यादा नहीं फंसते, ठीक है। बहुत बारीकी से चीज़ों को देखो तो आपको पता चलता है। न्यूज़ ऑर्डिनरी पीपल के लिए होती है, उनकी उनकी जब आप माइक्रो रीडिंग करते हो तो आपको समझ में आता है कि हाँ UPSC के लिए कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है और क्यों, ठीक है। इसके अलावा एक्सरे एक्सरे पोलराइजेशन क्या होता है, देखो पोलराइजेशन हम लोग Space Physics में पढ़ते हैं। एक्सरे पोलर पोलराइजेशन एच जी पोलराइजेशन, ये अपने आप में नई चीज़ कैसे अलग है, क्या इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज हम लोग पढ़ेंगे। इसरो के जो आने वाले मिशन हैं, खासतौर से 2024 से लेकर 2030 तक जो भी इसरो के मिशन हैं उनके बारे में हमें हम लोग एक इंसाइट करेंगे, देखेंगे किस तरह से चंद्रयान आने वाले जो मिशन होंगे, मंगलयान होंगे, गगनयान होंगे, इनके बारे में हम लोग थोड़ी डिटेल समझेंगे, क्या उसके अपने टेक्निकल एस्पेक्ट हैं, इसरो उसकी क्या प्रिपरेशन करता है, ठीक है। फिर इसके अलावा अर्थ ऑब्जर्वेटरी क्या होते हैं, अर्थ ऑब्जर्वेशन कैसे होता है, उसमें नाविक हमारी क्या भूमिका प्ले करता है, ठीक है। अगेन चंद्रयान बहुत न्यूज़ में है, बट चंद्रयान अब इंपॉर्टेंट नहीं है। चंद्रयान में एक फिनोमेना इंपॉर्टेंट है कि इस चंद्रमा में टाइम कैसे डिसाइड होगा, क्योंकि साइंस रिपोर्टर में वो न्यूज़ आ चुकी है। साइंस रिपोर्टर दी Conceptual IAS में कवर किया जाता है मंथली बेसिस पे, और मून में टाइम कैसे डिसाइड होगा इस पर साइंस रिपोर्टर का जो आर्टिकल है वो कवर किया जा चुका है, तो उसको हम लोग यहाँ पे कवर नहीं, ठीक है। इस तरह से हम लोग यूनिट टू के आगे बढ़ेंगे, यूनिट थ्री की ओर। यूनिट थ्री में बायोटेक्नोलॉजी है, हाँ बायोटेक्नोलॉजी है, हेल्थ एंड डिसीज वाले एरिया हम लोग कवर करेंगे। तो इसमें फिर बायोटेक्नोलॉजी के बेसिक्स पढ़ेंगे, हेल्थ एंड डिसीज। तो हेल्थ एंड डिसीज के कौन कौन से नए चैलेंजेस उस पर हमारा फोकस होगा। तो बायोटेक्नोलॉजी, हेल्थ एंड डिसीज समझने के लिए पहले आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी समझना पड़ेगा, जो कि मेडिकल साइंस एमबीबीएस पहले साल में पढ़ाया जाता है। उसका कुछ हम बेसिक लेंगे यहाँ पे, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें एक लेक्चर रहेगा, तो फिजियोलॉजी इन ह्यूमन एक, एक लेक्चर में हम आपको पढ़ाएंगे। फिर इसके अलावा genetics, CRISPR technology, genome sequencing, ये सारे बायोटेक के सब टॉपिक्स हैं। इसमें नोबेल मिला है नियंडरथल की जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए। नियंडरथल मानव समझते हैं ना, उसकी डेनिसोवा के मैं डेनिसोवा की मैं बात कर रहा हूँ। यूपीएससी ने डेनिसोवा ने 2016 में ही क्वेश्चन पूछा। आप आप समझिए कि यूपीएससी कितना आगे है। नोबेल मिलता है 2022-23 में, यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है उस टॉपिक में 2016 में, क्योंकि कोई ना कोई अपडेट आते, आते रहते हैं साइंटिफिक कम्युनिटी में, साइंटिफिक जर्नल्स में, तो यूपीएससी वहाँ से क्वेश्चन। इसीलिए डेनिसोवा पे जो रिसर्च पब्लिश हुआ फाइनली वो दो हज़ार बाईस बाईस में पब्लिश हुआ। क्वेश्चन बाईस तेईस में, परहैप्स बाईस या तेईस में पूछा गया, सॉरी दो हज़ार सोलह में पूछा गया, नोबेल मिला दो हज़ार बाईस या तेईस, दो हज़ार तेईस में डेनिसोवा। तो नियंडरथल की जो जीनोम सीक्वेंसिंग है उसने डेनिसोवा को कैसे आइडेंटिफाई करने में हेल्प करी, बस ये जानना आपके लिए जरूरी है, इसमें हम लोग कवर करेंगे। इसके अलावा स्टेम सेल बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, काफ़ी जब न्यूज़ में रह रहा है, काफ़ी बार यूपीएससी ने इस पर क्वेश्चन पूछा, फिर भी हम लोग इसे कवर करेंगे बेसिक लेवल पे, ठीक है। इसके अलावा माइटोकॉन्ड्रियल डोनेशन क्या होते हैं, या ट्रिपल बेबी किसे बोलते हैं, ट्रिपल पेरेंट बेबी किसे बोलते हैं, ठीक है, जिनमें एक ही बेबी के तीन तीन पेरेंट होते हैं, वो सारी चीज़ें। फिर जीनोम्स का यूज सर्विलांसिंग में कैसे किया जा रहा है, तो उसमें हम जीनोम सर्विलांसिंग का टॉपिक कवर करेंगे। कार्ट टी यानी कि कार्ट सेल थेरेपी है, दो तीन साल में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी इसमें रिसेंट में क्वेश्चन पूछ चुकी है, दो हज़ार बाईस में उसने क्वेश्चन पूछा है, कम इंपॉर्टेंट है लेकिन न्यूज़ में इतना ज़्यादा है कि हम इसे कवर करेंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देंगे कार्ट थेरेपी के लिए, ठीक है। इसके अलावा नैनो टेक्नोलॉजी हेल्थ फील्ड में क्या कर रहा है, बेसिक बेसिक इसका कवर करेंगे, जो भी लेटेस्ट डेवलपमेंट होगा उसको फिर देखेंगे, क्योंकि अभी इसमें कोई ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे नहीं दिखाई दे रही जिसको कि हम ये कहें कि हाँ ये एग्जाम एग्जामिनेशन के उतनी इंपॉर्टेंट है। देन डिसीज एक्स क्या होती है, डिसीज एक्स इंपॉर्टेंट है बिकॉज उसमें कुछ नई बात है, ठीक है। एंड जेनेटिक ड्रग्स क्या होते हैं, सॉरी जेनेरिक ड्रग्स क्या होते हैं। फिर पैंडेमिक ट्रीटी हमने यहाँ पे लिखा, काट दिया, क्यों, तुम्हें पता होना चाहिए, हम नहीं पढ़ाएंगे। हम क्यों नहीं पढ़ाएंगे पैंडेमिक ट्रीटी, बिकॉज वो साइंस टेक का पार्ट नहीं है, वो आई आर का पार्ट है, ट्रीटी उसमें मिलता है, ठीक है। लेकिन उसका जो साइंटिफिक एस्पेक्ट है वो हम इधर कवर करेंगे, इसलिए इसमें आपको अपनी तरफ से भी कुछ मेहनत करनी पड़ेगी और कुछ हम कवर करेंगे।
कोई मंथली मैगजीन पढ़ोगे पाँच मिनट लगेगा कवर करने, ठीक है। हम अपने नेचर से डेविएट नहीं होते, एक ही एस्पेक्ट में ही बिजी रहना चाहते हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों को हम ज़्यादा टच नहीं करते। जूरिस्डिक्शन का ख्याल रखेंगे कि कौन सी चीज़ साइंस एंड टेक में पढ़नी है और कौन सी चीज़ आपको आईआर में पढ़नी है, तो आपको ध्यान में रखना है। इम्यूनाइजेशन क्या होता है, इम्यूनाइजेशन के बेसिक्स, ह्यूमन बॉडी में इम्यूनाइजेशन का एग्जैक्टली क्या मतलब होता है, आपकी इम्यून सिस्टम को क्या बढ़ाता है, घटाता है, सप्रेस करता है, मॉडरेट करता है, क्या करता है, इम्यूनाइजेशन के माध्यम से हम उसके बेसिक्स में समझेंगे। जब हम ये समझेंगे तो हमको एमआर पढ़ने में मदद मिलेगी, माइक्रो रेजिस्टेंस, ठीक है, या एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जिसे आप बोलते हैं। इसके अलावा messenger RNA vaccine, messenger RNA vaccine में नोबेल मिला है 2023 का, वो पार्ट हम कवर करेंगे, ठीक है। और इसकी हेल्प से हम लोग दूसरी वैक्सीन के साथ इसकी तुलना देखेंगे। देन अल्ट्रा प्रोसेस्ड फ्रूट के फूड क्या होते हैं, प्रोसेस्ड फूड में क्या चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से ह्यूमन बॉडी में उसका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है और जिसके कारण अगर आप प्रोसेस्ड फूड ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो आपका वेट बढ़ता है और आपके अंदर एनर्जी कम रहती है, आपके अंदर स्फूर्ति कम रहती है, आपके अंदर मोबिलिटी कम रहती है और आपका वेट बढ़ता है। फिर आपको बीमारियां होती हैं, hypertension, cardiovascular diseases, diabetes, psychiatric diseases, allergies. फिर हम इसके अलावा कवर करेंगे इसमें ई सिगरेट्स, लेड पॉइजनिंग, जो कि अपने आप में यदा कदा न्यूज़ में आते रहते हैं, ठीक है। अगेन हम इसके बाद बढ़ेंगे, ये देखो ये तीन यूनिट जो हमने कवर किए ना, यहाँ से साइंस एंड टेक के सेवेंटी परसेंट करीब करीब क्वेश्चन आते हैं, sixty to seventy percent question इन तीन यूनिट से आते हैं। हमारे पास चार और यूनिट हैं, उससे करीब thirty to forty percent question आते हैं, तो भी हम साथ में देखेंगे। तो डिफेंस एंड टेक्नोलॉजी से हर साल एक क्वेश्चन आता है, किसी किसी साल दो क्वेश्चन भी आते हैं। पैरामिलिट्री फोर्सेस का स्ट्रक्चर क्या है हम लोग पढ़ेंगे, डीआरडीओ कैसे काम करता है, डीआरडीओ की अब तक की उपलब्धियां क्या थी हम लोग पढ़ेंगे इसको, ठीक है। इसके अलावा मिलिट्री एयरक्राफ्ट भारत में कौन कौन से हैं, भारत ने कौन कौन से बनाए, मेजर एयरक्राफ्ट कौन कौन से खरीदे, क्यों खरीदे, वो किसकी तुलना में बेहतर हैं, चाइना के पास कौन से एयरक्राफ्ट हैं, उनकी क्या सुपीरियॉरिटी है, ये चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। मिसाइल टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे, मिसाइल टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, इसमें कौन कौन से फ्यूल सिस्टम होते हैं, कहाँ पे लिक्विड फ्यूल यूज होता है, कहाँ पे सॉलिड फ्यूल यूज होता है, कहाँ पे एयर कंबसन होता है, जिससे कि रैमजेट और स्क्रैमजेट का कॉन्सेप्ट डेवलप होता है। तो ये बेसिक हम यहाँ पे कवर करेंगे। करंट अफेयर्स तीस अप्रैल तक हम लोग सभी यूनिट में कवर करेंगे, उसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यूनिट फाइव में आएंगे अल्टरनेटिव एनर्जीज, जिसमें सोलर एनर्जीज अब ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी सोलर एनर्जीज की बेसिक आपको पता होनी चाहिए, बिकॉज ये भविष्य है, इसमें कभी भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सोलर एनर्जी पे यूपीएससी ने जो क्वेश्चन ज़्यादातर वो पूछ चुका है, ठीक है। फ्लेक्सिबल बैटरीज क्या होती हैं, बैटरी की टेक्नोलॉजी में लाई आयन, पॉलीमर बैटरीज, ये सारी चीज़ें, सल्फर बैटरीज, फिर इसके बाद फ्लेक्सिबल बैटरीज के कॉन्सेप्ट हैं, हम लोग इनके बेसिक्स देखेंगे और फ्लेक्सिबल बैटरीज को डिटेल में कवर करेंगे। इसके अलावा फ्यूल सेल क्या होते हैं, हाइड्रोजन फ्यूल सेल कैसे काम करता है, बैक्टीरियल फ्यूल सेल कैसे काम करता है, उससे कैसे एनर्जी जनरेट होती है, डायोड नोड के क्या रोल, एनोड कैथोड के क्या रोल होते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग स्टैब्लिश करेंगे यहाँ पे, ठीक है। And then very conventional topic nuclear energy, जिसमें फ्यूजन और रिएक्शन पढ़ेंगे, मॉडरेटर के रूप में क्यों टी टू ओ यूज किया जाता है या न्यूट्रॉन रॉड का वहाँ पे क्या रोल है, तो वो चीज़ें हम लोग यहाँ पे एक बार समझ लेंगे। छोटा टॉपिक है, आधे घंटे से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देन यूनिट सिक्स में एंटर करेंगे, जिसमें न्यूट्रिशन के बेसिक्स पढ़ेंगे। जब हम न्यूट्रिशन के बेसिक्स एक बार पढ़ लेंगे तो हमको विटामिन और carbohydrate, fats, proteins, amino acids के मैकेनिज्म पता चलेंगे। जब एक बार हम ये समझ लेंगे तो हमारे लिए आसान हो जाएगा कि हम आ, किस तरह से कौन कौन से केमिकल एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करते हैं जो बॉडी को नेगेटिवली या पॉजिटिवली इफेक्ट कर सकते हैं, कौन कौन से कंपाउंड हैं, इनके बारे में कौन कौन सी अवेयरनेस होनी चाहिए, हमको पता चलेगा। इसके अलावा ये चीज़ें आपको रट्टा मारनी पड़ेगी, एक तरीका है जिसमें आपको रट्टा नहीं मारनी पड़ेगी। अगर आप केमिस्ट्री समझ लो कि मैनकाइंड के लिए केमिस्ट्री की क्या भूमिका है, यही नहीं करते ज़्यादातर बच्चे। अगर आपने इस तरह से इसको देख लिया, हम लोग वो केमिस्ट्री डिस्कस करेंगे पूरा क्लास लेंगे एक दिन कि केमिस्ट्री मैनकाइंड रोल में, मैनकाइंड की लाइफ में किस तरह इफेक्ट करती है। इसके बाद आपको कोई भी कंपाउंड के रट्टे नहीं, आपको आसानी से पता चल जाएगा कि क्लोरीन का काम ही है ऑक्सीडेशन करना, जहाँ पे जाती है वहाँ से ऑक्सीजन का एलिमेंट तोड़ लेते हैं। इसलिए अगर आप ज़्यादा एसिड्स खाते हैं तो आपकी बॉडी में जलन होता है, क्योंकि वो आपकी बॉडी से ऑक्सीजन चुराती है और आपकी बॉडी में को ऑक्सीजन डिफिशिएंट करती है। अगर आपके ब्लड में बहुत ज़्यादा अम्ल पहुंच जाए, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, तो वैसी कंडीशन में आप ज़्यादा टायर्ड, थके हुए, मसल पेन, क्रैम्प्स, ये सारी चीज़ें महसूस करते हैं, हेडेक फील करते हैं, माइग्रेन फील करते हैं। तो अपने आप में कितना याद करो, एक बार जनरल केमिस्ट्री समझते हैं ना, फिर देखते हैं कितना आसान हो जाता है आपके लिए। फाइन। फूड प्रोडक्शन क्या होता है, जिसमें कि हम एग्रीकल्चर के बेसिक पढ़ेंगे, एक से दो लेक्चर लगेगा। फूड प्रोडक्शन नाम का फूड प्रोडक्शन एक बड़ा टॉपिक है और उसके जो भी चैलेंजेस हैं, इमर्जिंग चैलेंजेस हैं, उनमें नई चीज़ें जो है हम पढ़ेंगे। इसके अलावा स्वीटनर्स क्या होते हैं, तो उसमें नॉन शुगर स्वीटनर्स इंपॉर्टेंट है, बिकॉज डायबिटीज़ के बारे में बार बार आर्टिकल आ रहे हैं, तो अपने आप में डायबिटीज़ के कारण मेनली शुगर्स होते हैं, तो नॉन शुगर्स स्वीटनर्स जो होते हैं उनका रोल अपने आप में बढ़ जाता है, जिनका यूज आजकल बढ़ने लगा है स्वीट्स में भी और पैकेज्ड फूड। ठीक है, fertilizers, nano fertilizers, liquid nano fertilizers, again ये सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे। फूड प्रिजर्वेशन टेक्नोलॉजीज क्या है, कैसे फूड को लंबे लंबे समय तक प्रिजर्व कर करके रखा जाता है, कैसे अमेरिका वाले चिकन पैक करते हैं और इंडिया में तीन तीन महीने बाद तक बिकता रहता है। ठीक है, फ्रोजन के अलावा भी कुछ टेक्नोलॉजीज उनको पढ़ेंगे, अगेन करंट अफेयर्स तीस अप्रैल तक पढ़ेंगे। लास्ट यूनिट हमारा होगा सेवन्थ यूनिट, जिसमें इमर्जिंग साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे, बहुत ही अच्छा यूनिट है। Discovery of suprathermal argon forty atoms in Mars, ये आर्गन फोर्टी एटम्स जो है वो मार्स मंगल में पाए गए हैं। ठीक है, तो इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। एच जी सुपर कंडक्टिविटी क्या होती है, स्मार्ट एलॉय क्या होते हैं, क्या स्मार्ट एलॉय में मेमोरी होती है क्या, क्यों वो अपने शेप में दोबारा आ जाते हैं, बिगाड़ने से बिगड़ते नहीं है, है ना। कैसे वो किसी मशीन को एडजस्ट करते हैं, अगर किसी मशीन में गर्मी बढ़ने लगती है तो उसके साथ वो कैसे अपने आप को मॉडिफाई करते हैं, इसमें मशीन को के डैमेज होने और उनके रिस्क होने को प्रिवेंट कर सकते हैं। स्मार्ट एलॉय बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, इसके अलावा एक नोबेल पढ़ेंगे जिसमें है ऑटो सेकंड पल्सेस, जिसके लिए फिजिक्स का नोबेल मिला, और क्वांटम डॉट्स जिसमें केमिस्ट्री का नोबेल मिला दो हज़ार तेईस में। तो ये दोनों टॉपिक भी हम लोग यहाँ पे इमर्जिंग साइंस एंड टेक में करेंगे। एक minute, emerging science and tech में कम से कम चार से पाँच और टॉपिक आ सकते हैं। कुछ टॉपिक अभी पाइपलाइन में हमारी आर एन डी की टीम काम कर रही है, एक एक चीज़ फाइंड आउट कर रही है, तो जल्दी वो पता लगाएंगे, फिर हम उनको आपसे शेयर करेंगे और वो इसमें करेंगे। इमर्जिंग टेक्नोलॉजी में काफ़ी सारी चीज़ें कवर की जा सकती हैं आने वाले। ठीक है, सो अप्रोच क्या है हमारा, तीस अप्रैल तक करंट अफेयर्स कवर किया जाएगा, तीस अप्रैल तक का करंट अफेयर्स कवर किया जाएगा।
और अलावा अप्रोच नीचे से देखते हैं। सबसे पहले हम लोग अप्रोच में एनसीईआरटी के कुछ बेसिक्स हैं जो हर यूनिट में कवर करेंगे। इलेवन ट्वेल्थ के एनसीईआरटी के बेसिक्स हर यूनिट में कवर करेंगे, ठीक है। कुछ हैं मेरे द्वारा आइडेंटिफाई करे गए वो टॉपिक हैं, मैंने तीन साल पहले इनको आइडेंटिफाई करे थे अपनी पढ़ाई के दौरान, फिर धीरे धीरे तीन से चार साल पहले या पाँच साल पहले कह लीजिए उतने टाइम में मैंने आइडेंटिफाई करे। फिर लास्ट थ्री ईयर्स में इनको जनरल देख रहा हूँ कि एग्जामिनेशन पे इनसे क्वेश्चन आते हैं, उनकी संख्या करीब पूरे टॉपिक्स की अगर हम बात करें तो करीब फोर्टी फाइव है। करीब फोर्टी फाइव टॉपिक्स हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी में, क्योंकि आपको पता होना चाहिए मेडिकल साइंस और इंजीनियरिंग के टॉपिक इंक्लूड करते हुए बोल रहा हूँ कि फोर्टी फाइव के आसपास टॉपिक हैं, क्योंकि हर यूनिट्स में थोड़ा थोड़ा आपको मिलेंगे, तो हम लोग एनसीईआरटी से वो टॉपिक कवर करेंगे, डिटेल में कवर करेंगे। नोट्स बनवाए जाएंगे, आपको टॉप आपको आपको डिक्टेशन मिलेगा, आपको चीज़ें लिखवाई जाएंगी, इसलिए चिंता की बात नहीं है। ज़्यादा पीपीटी पे डिपेंडेंसी नहीं रहेगी, इसलिए आप ये ना परेशान हो कि हम लोग जल्दी से कहीं भाग जाएंगे। तीन तीन घंटे की क्लासेस करेंगे सो दैट कि सभी बच्चों को पूरी बातें समझ। इसके अलावा द हिंदू के जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, इसलिए कम से कम अट्ठारह महीने के, मतलब एक जनवरी से लेकर एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर तीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि टोटल सोलह महीने हो जाएंगे, सोलह महीने कहना तो ये सिक्सटीन मंथ के हम लोग द हिंदू के आर्टिकल्स में science and technology important part है वो कवर करेंगे। And advance journal, magazine and websites, जिसमें कि साइंस एंड टेक के बारे में खास चीज़ें हैं, नासा की वेबसाइट, ईएसए की वेबसाइट, जाक्सा की वेबसाइट, ठीक है, डीएसटी की website, department of science and tech India का है, ओआरएफ यहाँ पे साइंस एंड टेक के बारे में डिटेल। इसके अलावा कई और बड़े अच्छे न्यूज़ चैनल्स हैं, जैसे कि सीएनएन का जो साइंस एंड टेक का डिपार्टमेंट है, बीबीसी का साइंस एंड टेक का जो डिपार्टमेंट है, वो काफ़ी अच्छे आर्टिकल पब्लिश, रसिया का आरटी भी काफ़ी अच्छा पब्लिश करता है, तो हम लोग उनको भी थोड़ा सा पब्लिश कर देखेंगे। इस तरह से बारह से चौदह करीब चैनल्स हैं जिनको हम लोग फॉलो कर रहे हैं कंपाइलेशन के लिए, तो उसमें कुछ अच्छे एग्जाम्पल और कुछ अच्छे डेवलपमेंट पता चलेंगे, तो वो आपके साथ शेयर किए जाएंगे, ठीक है। एंड अच्छा एक और चीज़, कितना कहाँ से क्वेश्चन आता है, तो करीब थर्टी परसेंट क्वेश्चन एनसीईआरटी के सिलेक्टेड एरिया से आपको मिल जाएंगे साइंस एंड टेक के UPSC Prelims के क्वेश्चन में। अगर मान लो पंद्रह क्वेश्चन आते हैं तो चार से पांच क्वेश्चन करीब आपको यहाँ से मिल जाएंगे। द हिंदू से आपको करीब फोर्टी परसेंट क्वेश्चन मिलेंगे, यानी कि पाँच से छः क्वेश्चन आपको द हिंदू से मिलेंगे। और जो एडवांस मैगजीन्स हैं वर्ल्ड वाइड या वेबसाइट्स हैं, तीन से चार क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएंगे। लेकिन ये सब कुछ बहुत छोटा है। तब जब वो काम फिल्टर कर लिया गया हो, ये बात मेरी ध्यान से सुनो, ये काम बहुत आसान है अगर आर्टिकल फिल्टर कर लिए गए हो, आपको क्या पढ़ना है वो आपकी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया गया हो, तो क्या कोई स्टूडेंट कर सकता है? उत्तर है नहीं। क्या ग्रुप ऑफ स्टूडेंट ये काम कर सकते हैं? उत्तर है हाँ। ग्रुप ऑफ स्टूडेंट अगर ये चाहेंगे तो ये काम कर सकते हैं, लेकिन किसी एक बच्चे की बस की बात नहीं, दो बच्चे की बस की बात नहीं। लेकिन अगर सात आठ बच्चे हैं, उनकी साइंस में समझ अच्छी है, इंग्लिश में कमांड अच्छी है, स्पीडी रीडिंग करते हैं, तो वो ये काम कर सकते हैं। बट एक बात ध्यान रखना, तब वो ये काम तो अच्छा कर सकते हैं, लेकिन शायद अपनी प्रिपरेशन भूल चुके, अपनी प्रिपरेशन कंप्रोमाइज़ करेंगे, अपनी तैयारी कंप्रोमाइज़ करेंगे। आप अपना काम करो, हम हमारा काम करें, ठीक है। इन सभी में thirty percent question, thirty percent question, forty percent question, यानी कि तीन से चार क्वेश्चन, पाँच से छः क्वेश्चन, तीन से चार क्वेश्चन, इन तीन अप्रोच के माध्यम से सिंपल है, समझना आसान है। अगर आप इस तरह से अपने आप से पालन कर सकते हैं तो आपको ब्लिट्ज की जरूरत नहीं है। अदरवाइज ब्लिट्ज आपके लिए एक सही हथियार है। गूगल करके देखना, मैंने किसी वजह से नाम चुना है ब्लिट्ज, ठीक है। बहुत ही ऑर्गेनाइज अटैक है साइंस एंड टेक के क्वेश्चन पे आपके द्वारा।
मेथड पहले भी हम बता चुके हैं, 75 घंटे का सेशन है, 25 क्लासेस होंगी, एक क्लास 3 घंटे की, इससे कम नहीं होंगी, ये बढ़ सकती है अगर जरूरत पड़ी तो। अंडरस्टैंडिंग भी होगा, डिक्टेशन भी होगा, मतलब आपको समझाया भी जाएगा, आपके नोट्स भी बने, ठीक है। डिस्कशन जूम पर होगा, लाइव होगा, आप हमसे फेस टू फेस बात कर सकते हैं हर मोमेंट। जब भी आपके दिमाग में कोई इंपल्स आता है, कोई थॉट आता है, आप इमीडिएटली उसे रेसिप्रोकेट कर सकते हैं, अपना क्वेश्चन रेज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये यूट्यूब टाइप क्लास होगी, वैसा बिल्कुल नहीं होने। इसके अलावा 75 घंटे की क्लास के अलावा इसमें 15 घंटे का रिवीजन अतिरिक्त आपको दिया जाएगा, जो कि ग्रुप डिस्कशन मेथड पर होगा। जो बच्चों, जो बच्चे हमसे पहले पढ़ते आए हैं उनको पता है कि ये मेथड बहुत इफेक्टिव होता है। आप अपने से चाहे जितना पढ़ें उतना नहीं याद होता जितना कि इस मेथड से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। तो जीडी मेथड से आप, आपका रिवीजन होगा, जूम पर ही क्लासेस होंगी, नॉमिनल से फी है ये। और एक बात, ये स्टार्टिंग फी है, इस प्रोग्राम की जो स्टैंडर्ड फी होगी वो 4999 होगी। 15 फरवरी लगभग वो समय है जब से हम लोग अपनी फाइनल फीस पे पहुंच जाएंगे। अभी ये स्टार्टिंग फीस है, शुरुआत में 15 फरवरी के पहले जिन बच्चों का एडमिशन हो जाता है उनको बस ये फी पे करनी है, दैट्स इट। और पूरी आप मान के चलिए करीब करीब 3 महीने से थोड़ा कम या 3 महीने ये प्रोग्राम पूरा चलेगा, फरवरी मार्च अप्रैल तक, और बल्कि 10-12 मई तक चलेगा, ठीक है। हफ्ते में केवल 3 क्लासेस होंगी, इसलिए मैंने बात करी। पूरे, ऐसा नहीं कि पूरे महीने क्लासेस होंगे, कभी हफ्ते में 3 क्लास एक रिवीजन, कभी 2 क्लास एक रिवीजन, ऐसे ही चलेगा, ठीक है। आपको पर्याप्त टाइम मिलेगा कि आप रिवीजन कर सको, अपने क्वेश्चन सॉल्व कर सको। यहाँ पे नीचे लिखा है ना, 3 classes in a week, 1 revision per week. आपके रिवीजन एक्स्ट्रा है वो 75 आवर्स में नहीं जोड़े गए हैं, ठीक है। और स्टार्ट कब हो रहा है? मोस्ट प्रोबेबली हम लोग जनवरी के लास्ट तक आते आते स्टार्ट कर देंगे। कोशिश हमारी ये है कि सत्ताईस टू सेवन, ट्वेंटी सेवन ऑफ जनवरी से प्रोग्राम शुरू हो जाए फॉर्मली, लेकिन उससे पहले एक करीब 3 घंटे का सेशन आएगा, 2.5 से 3 घंटे का सेशन आएगा, जिसमें कि 2023 के साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस का रिसर्च आपके सामने आएगा। एक बार आप ब्लूप्रिंट समझ लो ये सेशन किस तरह आएगा, इसके बाद एडमिशन लो, कंफर्टेबली अपनी तैयारी करो। लेकिन एक बार पहले आप ये समझ लो कि इस सेशन को आप समझ सकते हो कि नहीं, इसको यूटिलाइज कर सकते हो कि नहीं। अगर आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो तभी ज्वाइन करो, ठीक है। आप एक बात और, बच्चे ये मान के मत चलें कि हम काखा गा वाली स्टाइल में पढ़ाने वाले हैं, एडवांस लेवल की क्लासेस है, चीज़ें कुछ तो तेज चलेंगे। एक बार आप समझ लेना, अगर आपको लगे कि आपको समझ में आ रहा है तभी आप फी पे करना, अदरवाइज आप अवॉइड करना। शुरुआत में हम लोग कम से कम 3 क्लासेस फ्री रखेंगे, उसमें कोई भी आ सकता है। आप वो 3 क्लासेस अटेंड करो, देख लो आपको समझ आता है कि नहीं आता, क्योंकि हमारा प्रोग्राम तो एडवांस लेवल पर ही चलेगा। हमने, हमारा उद्देश्य यहाँ पे जन जागरूकता नहीं है, बहुत साफ बात है। हमारा, हमारा उद्देश्य यहाँ पे अवेयरनेस बिल्ड करना नहीं है, हमारा उद्देश्य आपका एग्जाम निकलाना है। जितना कठिन एग्जाम होगा उतना डीप में ये, ये प्रोग्राम जाएगा। इसका नाम है blitz 2024 science and tech, ठीक है। So thank you so much for associating yourself for this moment, this hour, this minute with the Conceptual. Thank you so much for showing your trust on Nudge 100, 100 papers of test series for UPSC Prelims 2024. अपना आपने ट्रस्ट शो किया और नज को आप यूटिलाइज करते रहो। ये प्रोग्राम बस पाइपलाइन में है, ठीक है। मिलते हैं जल्दी।